एक तो नोटबुक ले लो, अभी ये नोट डाउन ज़रूर कर लेना जो बातें बोल रहा हूँ और इम्प्लीमेंट करना, क्योंकि उसमें आपने वो चीज़ें लिखी जो आपको दिक्कत देती हैं, जो आप भूल सकते हो। मैं क्लाउड से डेटा ले रहा हूँ, नोट्स नहीं बनाने। एक होता है कोरा कागज़ टेस्ट, आपको यूजफुल फार्मूला नोट्स में नहीं लिखना, सिर्फ उन सर्कल्ड क्वेश्चंस को देखना। यार ये जो लोग JEE क्लियर कर रहे हैं, तो ऐसा था क्या कि ईश्वर ने पहले जब दुनिया बनाई थी तो यहाँ पे कुछ लोग रहते थे, फिर एकदम से एक स्पेसशिप आया, उसमें से कुछ एलियंस निकले, फिर वही एलियंस और उनके वंशज अब IIT क्रैक करते हैं। अब आपके कोई एंसेस्टर स्पेसशिप में नहीं थे, इसलिए आपका सिलेक्शन नहीं हो सकता, क्या ऐसा है? तो यार क्या है कि हम देखते हैं भाई, फिर अब बंदा सवाल पूछता है मेरे में मोटिवेशन क्यों नहीं है, मेरे से क्वेश्चन क्यों नहीं होते। तो ऐसी चीज़ें सिर्फ एक बंदे के साथ नहीं है, और ये प्रॉब्लम्स हैं जिनको सॉल्व करना है। पर इसका ये मतलब नहीं कि अगर ये प्रॉब्लम फेस कर रहे हो तो आपसे हो नहीं पाएगा। प्रॉब्लम के बियॉन्ड क्या है? तो जब आप देखोगे ना problem after problem, problem after problem solve करने लगोगे इश्यूज, तो यू विल सी इम्प्रूवमेंट। अब एक तो क्या होता है, बच्चों के पास टाइम नहीं है। आ, क्लास में वो लेक्चर देखते हैं, लेक्चर में सबसे, मैं बता रहा हूँ, लेक्चर देखने का सबसे इनएफिशिएंट तरीका आजकल बच्चे यूज़ कर रहे हैं। एक लड़का था, उसका नाम था चोमू। कहता कि मेरे वो ना उसको उसको किसी ने बताया कि भाई क्लास में नोट्स बनाया कर, को किसी टॉपर ने बोला, वही जो ए I R one लाते हैं, जो भाई आठ घंटे नेटफ्लिक्स देखते हैं और पंद्रह घंटे प्राइम पर, वो गरीबों वाला होता है। तो वो टॉपर ने उसको बोला कि भाई अपने नोट्स होने चाहिए, बढ़िया नोट्स होने चाहिए। अरे भाई बिल्कुल होने चाहिए अपने नोट्स, पर टॉपर तो ये भी बोल रहा है कि छः साल से तैयारी करनी चाहिए। टॉपर तो ये भी बोल रहा है कि भाई ऐसे हगना नहीं चाहिए जितना तुम हग रहे हो। टॉपर तो ये भी बोल रहा है कि भाई आठ घंटे नेटफ्लिक्स देखो, तो वो भी देखो, और टॉपर की तरह छः साल से भी तैयारी करो।
चुप!
चुप हो जा सातवीं फेल चुप।
मेरा कहने का मतलब है कि टॉपर जो है उसकी स्टोरी अलग है, आपकी अपनी स्टोरी आप लिखो, तो आप अपना संघर्ष लड़ो और दूसरे से प्रेरणा लो, पर रूल्स को एकदम पत्थर की लकीर मान के आगे मत बढ़ो। उदाहरण के लिए अब भाई नोट्स बनाना जो है इतनी बेकार चीज़ है क्लास के दौरान। पहले तो ये बताओ भाई नोट्स बनाना ज़रूरी है यही क्लियर करना? अगर एक चीज़ चूज़ करनी होगी तो क्या? तो कोई कहेंगे नहीं नहीं भैया दोनों यार नोट्स ही बनाएंगे जी, भाई एक चीज़ करनी है तो। तो भाई एक लड़का था उसका नाम चोमू था,
भैया शांत हो जाएं प्लीज, शांत हो जाएं।
इस सज्जन को क्या तकलीफ है भाई?
कहता कि JEE क्लियर होना हो मैं नोट ज़रूर बनाऊंगा, तो चाहे उससे JEE में हेल्प होना हो कोई बात नहीं, मैं वो काम भी ना करूं जिसके लिए मेरा इस धरती पे जन्म हुआ था। मैं नोट्स बनाने के लिए तो पैदा हुआ था यार। बल्कि JEE एग्ज़ाम में मैंने एडमिशन ही इसलिए लिया ताकि मुझे नोट्स बनाने का ये स्वर्णिम अवसर प्राप्त हो सके। अब भैया टॉपर और टीचर तो कह रहे हैं, मैंने आपको बताया टीचर्स कह रहे हैं, टीचर्स तो ये भी कह रहे हैं ना आपने भाई एक साल पढ़ाई नहीं की, टीचर तो कह रहे थे पढ़नी थी, आपने छः महीने बर्बाद कर दिया, साल बर्बाद कर दिया, वो भी तो कर दिया। अब भाई मैं आपको एक और बात बता दूं, एक लड़की थी उसका नाम था चोमू। तो वो क्या करती थी, उसका टीचर खांसता भी था ना, मुझे बता रही थी मेरा टीचर खांसता भी है तो मैं <coughs> कफ कफ लिख देती हूँ उसके अंदर।
कितने तेजस्वी लोग हैं हमारे पास, कितने शानदार विचार रखते हैं जी।
कहा वाह यार बहुत बढ़िया। तो मतलब और उसके नोट्स जो हैं, लड़की नहीं, नोट्स भी सबसे ज़्यादा खूबसूरत थे उसके। तो ये अत्यधिक खूबसूरत नोट्स बनाने के चक्कर में उसने जो लेक्चर, जैसे बेसिकली यार जैसे ये देखो यार ये डिवाइस है, ठीक है, अब ये काम ये रोबोट भी कर सकता है। Hey Siri,
What do you want it to say?
today I had a very nice day, I am feeling quite well and it is all because of the new people that I met today.
Okay, I created a note. Today I had a very nice day, I'm feeling quite well, and it is all.
देखो यार शर्म की बात है, इसने लिख दिया ऐसे ऐसे रोबोट काम कर सकता है। बताओ स्पीच टू टेक्स्ट मशीन का काम है, इंसान करेगा, इंसान की बेइज्जती नहीं आ रही है। हाँ भाई वो जो लड़की थी स्पीच टू टेक्स्ट मशीन वाली, उसका रिजल्ट तो आप गेस कर ही सकते हो क्या है वो, उसमें कोई कॉमन सेंस से ज़रा कुछ नहीं चाहिए उसका रिजल्ट गेस करने के लिए। Of course she did not make it through. तो यार सब कहते हैं नोट्स बनाओ, तो क्या वो सही हो गई क्या बात, नोट्स नहीं बनाने।
अब देखो, बात आती है नोट्स नहीं बनाने फिर भी नोट्स बनाने हैं। मैं नोट्स सजेस्ट करता हूँ तीन तरह के नोट्स, ठीक है? वर्कआउट नोट्स, क्लास नोट्स और शॉर्ट नोट्स। अब समझो ज़रा, समझो क्लास में क्या होता है यार, एक बात ध्यान से सुनना यार, मुझे उन मतलब एक लड़का था, वो उसका नाम था चोमू।
आज टीवी पे पूरा देश देख रहा है।
तो मुझे उससे कोई पर्सनल नफरत नहीं है यार, पर मुझे बहुत बुरा लगता रहा जब वो बेचारा नोट्स के नाम पे 500 500 पन्नों के ग्रंथ लिख देता था और क्लास में बस speech speech to text machine जैसे ही मेरा सीरी कर रहा है ऐसे लिख देता था, और एंड में फिर इतने मोटे नोट्स हो जाते थे खोलने की हिम्मत नहीं होती थी। और एंड में भाई क्या करना, कॉन्सेप्ट समझ में आया, नोट्स बने बनाए सारे इकट्ठे हो गए। मुझे भाई बहुत दुख होता है देखकर। तो क्या करें फिर?
अगर हम करें तो करें क्या, बोले तो बोले क्या?
देखो यार, जो आप ग्रंथ लिख रहे हो क्लासरूम में बैठ के, जो वचन है टीचर के वो लिख रहे हो, तो आप ध्यान रखना वो सब कुछ बुक में ऑलरेडी लिखा हुआ है। फिर आपकी क्लास में भी टीचर ब्लैक बोर्ड पे या आजकल इलेक्ट्रॉनिक टीचिंग हो गई सारी, तो उस पर आपको पीडीएफ मिलती है, उसमें मोर और लेस सारा कुछ होता ही है। फिर जो मिस भी हो जाता है तो बुक में होता है वो। तो आप ये समझो कि वो चीज़ें ऑलरेडी बुक में हैं, पर आप समझो आप वहाँ लेक्चर में ये नोट डाउन करने आए हो स्पीच टू टेक्स्ट मशीन बन के, जो सिरी भी करती है, या फिर ये कि वहाँ पे आप कॉन्सेप्ट को समझ कर हृदय में उतारने आए हो। भाई पता है वो क्लास में तुमने देखा होगा कि मैं तो नोट करता रह गया, इस बंदे को डाउट कैसे आ गए। तुम्हारी क्लास में एक टॉपर होगा, वो डाउट पे डाउट पूछता चलता है, सर फिर ऐसे नहीं होगा, ऐसे नहीं होगा, ऐसे नहीं होगा। तुम सोचते हो यार मुझे डाउट क्यों नहीं आ रहे। भाई डाउट ऐसा होता है, इसको ऐसे समझते हैं, मैं मेटाफर्स का बहुत यूज़ करता हूँ। तो देखो कंपोस्ट ही होती है, मतलब मान लो कि घर का किचन का कचरा है, खाना बचा हुआ है, फिर आपके एनिमल्स का डंग है, लॉन के टूटे हुए पत्ते हैं, ये सारे आपने क्या किया, एक जगह इकट्ठा कर दिया और इसको आपने कंपोस्ट बनने दिया, सड़ने दिया। अब देखो वो सारा दुनिया जहान की चीज़ें जब उधर आके जब वो कंपोस्ट बन गया, अब देखो उसके अंदर से क्या निकलता है, उसके अंदर से नई वेजिटेशन निकलती है, फूल निकलते हैं, फल निकलते हैं, खुशबुएं निकलती हैं, ऊपर तितलियां घूमती हैं, पूरा उससे न्यूट्रिशन मिलता है। पर उससे कुछ वीड्स भी निकलते हैं, वीड्स आर जो अनवांटेड प्लांट्स होते हैं एक्स्ट्रा है, वो भी आ जाते हैं। तो वो बंदा क्या कर रहा है, जब सामने से सुन रहा है तो अपने मन में कंपोस्ट ही बना रहा है, उसको एब्जॉर्ब कर ले रहा है। उसके बाद उसके मन में कॉन्सेप्ट के वृक्ष, कॉन्सेप्ट के पौधे उगते हैं, फिर उसमें बस वो वीड को, जो अनवांटेड पौधे हैं उनको निकाल देता है टीचर से सवाल जवाब करके। इस तरह से समझो आप, लेकिन क्या करते हो, उस प्रोसेसिंग के स्टेज तक पहुंच ही नहीं पाते।
मन में वो प्रोसेस ही नहीं होती, आप बस सीधा कान से सुनते हो और हाथ से लिखते हो। मैं इसके सख्त खिलाफ हूँ। तो क्लास की पीडीएफ्स, एक तो एक काम करना यार, एक तो नोटबुक ले लो अभी, ये नोट डाउन ज़रूर कर लेना जो बातें बोल रहा हूँ और इम्प्लीमेंट करना। तो नोट्स क्लास में नहीं बनाने, क्लास में जो नोट्स बनाने हैं उसमें क्या करना है कि टीचर ने जो बताया आप उसकी हेडिंग लिख लो बस अपनी कॉपी में। कुछ वर्कआउट करना है, कुछ टीचर बोल रहा है क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए तो वहाँ पे रफ वर्क कर लिया या फॉर्मूला ही लिख दिया, ठीक है। अब हेडिंग हेडिंग ज़रूर लिखनी है, हेडिंग की महत्वता समझो। हेडिंग की महत्व, हेडिंग का महत्व ये है कि हेडिंग आपको मैप है एक हेडिंग कि आपको पता चलता है। जैसे यार बेसिकली आप समझो ना, आप कहीं जा रहे हो, कहीं किसी नगर में जा रहे हो, वहाँ पे होता है ना भाई इस बैनर पे, हाँ यार मैं अभी क्रोमा के सामने खड़ा हूँ, हाँ यार अभी मैं हाउडी के सामने खड़ा हूँ, मैं विजय सेल के सामने खड़ा हूँ, ठीक है, मैं सैंड कासल के बाहर खड़ा हूँ। तो ऐसे वो जो बैनर लगा हुआ है ना, तो ऐसी हेडिंग जो आपको नेविगेट करने में मदद करती है। आपके टीचर को अच्छा अच्छा टीचर मान लेते हैं, तो वो अच्छा टीचर जो है एडवांस ओरिएंटेड, एग्जाम ओरिएंटेड पढ़ाता है, तो आपको पता है कौन कौन से टॉपिक्स हुए हैं क्लास में, ठीक है, उससे एक ट्रैक रहता है। फिर आप वो हेडिंग देखते हो तो आपके मन में भी टीचर के वचन याद आते हैं, पर टीचर के वचन तो तब याद आएंगे ना जब वचन को हृदय में उतारा होगा। आपने तो कागज़ पर उतार दिया, हृदय हृदय में बाद में उतारेंगे यार। और अब चोमू क्या करता था, जैसे बुक से नोट्स बनाया करता था, बुक में एक लाइन देखी फिर उसको नोट्स में लिख दिया, फिर अगली लाइन देखी फिर लिख दिया, या फिर मैथ्स में ये डेरिवेशन कर रहा है फिजिक्स में, एक स्टेप देखा अगला वो लिख दिया, फिर एक और स्टेप देखा वो लिख दिया नोट्स में। तो भाई मैं कह रहा हूँ यार चोमू ये बता कि तू जेरोक्स मशीन नहीं हो गया? तो चोमू कहता कि कैसे भैया? मैं कहा भाई जेरोक्स मशीन यही तो करती है, एक आप उसमें ओरिजिनल डालते हो, वो क्या करता है उसका एक अपनी मेमोरी में नहीं रखता, उसका एक कॉपी क्रिएट कर देता है। उसके बाद अगर आपको फिर से कॉपी क्रिएट करवानी फिर से ओरिजिनल चाहिएगा, रहे हो। तो ये दिक्कत है जेरोक्स अप्रोच की, आपको स्कैनर बनना है। आप स्कैनर के अंदर आप कुछ भी डालते हो वो अपने हृदय में उतार लेता है, उसको अपनी मेमोरी में उतार लेता है, और उसके बाद वो जितनी मर्जी बार कंट्रोल पी दोगे उतनी बार वो प्रिंट करता है। मुझसे बोलो कोई कॉन्सेप्ट, मैं आपको अभी का कॉन्सेप्ट का हेडिंग बोलना, मैं आपको यहाँ लिख के दिखा दूंगा, समझो बात को, ऐसा कॉन्फिडेंस आप लाओ, ठीक है। तो तो एक होता है कोरा कागज़ टेस्ट। कोरा कागज़ क्या होता है? प्लेन पेपर, खाली कागज़ लिया। अब खाली कागज़ खुला मत लो, मतलब कि लूज शीट मत लेना, आप एक नोटबुक तैयार कर लो। नोटबुक में क्या करो, हेडिंग्स हेडिंग्स हमेशा रखनी है। नोटबुक में आप गए, वहाँ पे आपने हेडिंग डाली कि भाई जैसे गॉस लॉ, गॉस लॉ में भी आ, कोई एक डेरिवेशन पर्टिकुलर लिख दी। फिर उसके बाद आपको ये नहीं करना लाइन देखी फिर वो स्टेप लिख दिया, एक स्टेप देखा वो लिख दिया, नहीं। आपको क्या करना है, आप पहले पूरा उसको पढ़ लो, पूरा उसको रफ वर्क में कर लो, ठीक है। और एक बार और कहो, अब मैं मैं तो ऐसे करता रहा, एग्जैक्ट पोज बता रहा हूँ, सिर पे हाथ रखा जैसे होता है ना भाई, डेटा आ रहा है, डेटा आ रहा है, एंटीना लगा दिया जैसे। और अब भाई मैं क्लाउड से डेटा ले रहा हूँ और मैं लिख रहा हूँ, मैं लिख रहा हूँ, जो मन में आ रहा है लिख रहा हूँ। तो वो पूरा लिख के अगर मैंने कोरे कागज़ पर लिख कर दिखा दिया तो मैं सफल हुआ। अगर मैं कोरे कागज़ पर अभी नहीं लिख पा रहा तो मैं कैसे एक्सपेक्ट कर सकता हूं कि वो दुनिया का जो महान एग्जाम JEE एडवांस्ड है वहां बैठकर मुझे याद आ जाएगा, वो भी कई महीनों में भी वर्षों बाद। तो इसलिए ये कोरा कागज़ टेस्ट नेसेसरी है। और कोरा कागज़ टेस्ट अगर आप हेडिंग डाल डाल के करते चलोगे तो ना केवल आपकी मेमोरी का, मेमोरी के तीन फेज होते हैं ना कि एनक्रिप्शन, फिर स्टोरेज, रिट्रीवल, ऐसा ही होता है ना। तो रिट्राइवल प्रोसेस भी आपका जो है, रिट्राइवल मतलब वापस निकालना, वो भी एक्सरसाइज हो गया। और एंड में आप देखोगे बहुत फास्ट आप रिकॉल कर पाएंगे। तो यही आपके वर्कआउट नोट्स बन जाएंगे। हेडिंग डालते रहना, याद रखना। फिर क्लास नोट्स मैंने आपको बता दिया ऑलरेडी। पीडीएफ का क्या करना है, क्लास की पीडीएफ है ना, अब भाई पीडीएफ बहुत सारी हो जाती है, हर क्लास की पीडीएफ इकट्ठी करी तो आप क्या करो, फोल्डर बाय फोल्डर, जैसे वेब सीरीज इकट्ठी करते हैं ना कि भाई हाँ भाई इंग्लिश की वेब सीरीज, उसमें फिर ये वाली, फिर शर्लॉक, उसका सीजन वन, उसके अंदर चार, वो सब करते हैं ना। तो ऐसे ही आप क्या करो कि इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के अंदर गॉस लॉ, गॉस लॉ के अंदर PDF one, lecture one, lecture two, lecture three, lecture four, ऐसे करके इकट्ठा। तो ऐसे करके आपको नेविगेट नेविगेट करने में आसानी रहेगी। और मतलब पीडीएफ्स को यूज़ कम ही करो। एक बार आपने लेक्चर सुन लिया तो पीडीएफ तब यूज़ करो जब आप, और आप क्लास में नोट्स बना रहे हो, याद रखना, पर सिर्फ हेडिंग वाले, तो हेडिंग देख के आपको सब कुछ याद आ जाना चाहिए। अगर आप ढंग से सुनोगे ना तो आपको हेडिंग देख के सब कुछ याद आ जाएगा। और आप ढंग से नहीं सुनोगे, आप लिखते रहोगे, वो जो रिवीजन में री शब्द है ना, रिवाइज, रिवाइज में री शब्द है, उसका मतलब होता है दोबारा करना, री मतलब दोबारा अंग्रेजी में। तो दोबारा करने के लिए पहले कुछ होना भी तो चाहिए यहाँ। हमने तो भाई सिरी की तरह बस सुना और लिख दिया, नहीं। देखो आपको यूजफुल फार्मूला नोट्स में नहीं लिखना। अब एक शॉर्ट नोट्स होते हैं, ठीक है, शॉर्ट नोट्स के बारे में बता रहा हूँ। वो जो मैं आपको बता रहा था ना कि आ, पहले तो ये समझो कि क्लास में आप सुनोगे ना, वो जो कंपोस्ट हीप वाला प्रोसेस है, वो जो वेजिटेशन उगने वाला प्रोसेस है, फिर वो वीड काटने वाला, वीड काटना मतलब डाउट क्लियर करना, वो प्रोसेस है, वो होगा। और आपके कॉन्सेप्ट्स का जो ये खेत है ना, इसमें कॉन्सेप्ट्स ही कॉन्सेप्ट्स के फूल उगेंगे, समझो। नोट्स फाइनल रिवीजन वाले कैसे बनाएं, एक तो पहली बात याद रखना, अत्यधिक सौंदर्यकरण अपने नोट्स का नहीं करना, कभी भी नहीं करना। आपके नोट्स आपको समझ में आए, बाकी सब लोगों को आपके नोट्स पढ़ते समय ये महसूस होना चाहिए कि मैं पढ़ नहीं पा रहा, कहीं मैं अंगूठा छाप तो नहीं, ऐसे उनको डाउट होना चाहिए। और पढ़ भी पाए ना वो तो उनके किसी काम ना आए नोट्स, क्योंकि उसमें आपने वो चीजें लिखी जो आपको दिक्कत देती हैं, जो आप भूल सकते हो। हो सकता है जो आप भूल, हो सकता है क्या नेसेसरीली होगा ही होगा कि आप कुछ, कोई ऐसी चीज है जो आप भूल सकते हो, पर मैं, मेरी टेंडेंसी है कुछ और भूलने की, किसी और की टेंडेंसी है कुछ और भूलने की, तो वो वो वाले नोट्स बनाएगा, मैं अपने वाले नोट्स बनाऊंगा, आप अपने वाले बनाओगे।
तो आपके नोट्स मेरे लिए रद्दी है, मेरे नोट्स आपके लिए रद्दी है। ऐसे नोट्स बनाओ, ऐसे नोट्स जब आप अपने नोट्स में सारी कथा लिखते हो, पहली बात तो यहाँ दिमाग में कुछ नहीं लिखते। सेकेंडली, जो आप नोट्स में एक्स्ट्रा बहुत कुछ लिख देते हो और वो चीज़ें नहीं लिखते, या वो लिख देते वो भी लिख देते हो मान लो, और उसके साथ एक्स्ट्रा चीज़ें भी लिख देते हो कि अपने नोट्स यार भाई नोट्स बना रहे हैं, ग्रंथ लिख रहे हैं, कंप्लीट होनी चाहिए ना यार, आगे जाके मेरी जो साथ पुश पुश्ते हैं उनके ये काम आने चाहिए नोट्स। अब उसमें एक भी चीज़ मैंने इनकम्प्लीट छोड़ दी तो वो कहेंगे कि यार हमारे ग्रेट ग्रेट ग्रैंड फादर हैं, बताओ वो ढंग से नोट्स भी ना बना सके। तो ये नहीं होना चाहिए। आपको नोट्स अपने लिए बनाने हैं। आप अगर नोट्स ढंग से बना के IIT पहुंच गए ना, आपको वो कहेंगे हमारे ग्रेट ग्रेट ग्रैंडफादर IIT में थे, समझ रहे हो, वो वाला काम करो। तो नोट्स को कंप्लीट नहीं बनाना, उसमें वो लिखो जो आपको डर है कि आप भूल ना जाओ कहीं। ऐसे ही मैं कहता हूँ, उससे पता फ़ायदा क्या होगा, एक तो आपके नोट्स कम बल्कि बनेंगे, छोटे छोटे नोट्स बनेंगे, आपको खोलने की हिम्मत भी ज़्यादा हो जाएगी। उसके बाद जब आप पढ़ने लगोगे तो आप फालतू फॉर्मूला से जो आपको ऑलरेडी पता है उसमें खो के जो याद करने वाला फॉर्मूला जिसमें गड़बड़ हो सकती है उससे डिस्ट्रैक्ट नहीं होगे, मेन फॉर्मूला पे ही रहोगे। तो मेन फार्मूला फार्मूला ही रिवाइज किए, बार बार ज़्यादा रिवीजन भी हो गई, एफिशिएंट भी हो गई, समय भी बच गया, नोट्स बनाने में मेहनत भी कम लगी। तो this is how toppers work. Toppers क्या यार, इंसान देखो यार, आपको पता ही होगा चौरासी लाख योनियाँ होती हैं, जो पुनर्जन्म होता है हमारा। तो चौरासी लाख योनि में से एक सबसे जो मतलब जो कहते हैं ना अवसर मिला है मनुष्य वाली योनि, तो मनुष्य योनि में हम हैं जैसे, तो ऐसी एक योनि होती है चोमू योनि, ठीक है। तो चोमू भी क्या है, हम लोग नहीं है, वो वो योनि है। चोमू अगर अच्छे कर्म करे शायद अगले जन्म में मनुष्य बन जाए,
No, this is not necessary. No. Nirmala ji. Nirmala.
और वो एक योनि है, अलग योनि है। चोमू क्या करता है, कहता है भैया क्लास में नोट्स नहीं बनाऊंगा तो नींद आएगी। मैं कहा भाई एक बात बताओ, आप क्लास में सुनते नहीं हो, टीचर बोल रहा है वो आपको जापानी भाषा की तरह लगता है जो समझ में ही नहीं आ रहा, तो आप क्या करते हो, चलो कुछ तो काम करूं कि बोर ना हो जाऊं, तो आप लिखने लग गए कि चलो कुछ तो करें। उससे आपको ये भी महसूस हो रहा है कि चलो भाई कम से कम कुछ नोट्स ही बना रहा हूँ, और नोट्स बना के आप खुद को कह रहे थे आपके लेक्चर पूरे हो गए, थ्योरी आती है भैया क्वेश्चन नहीं होते, फिर ऐसी ऐसी बातें करते हैं। तो वो चोमू योनि है। और मैं चाहता हूँ कि आज आप अपना, अगर आप में ये चोमू टेंडेंसीज हैं तो अपना पुनर्जन्म करो और आज मनुष्य योनि में आ जाओ।
ऐसी एक लास्ट बात मैं क्वेश्चंस के लिए बोलता हूँ कि क्वेश्चंस भी आप बुक से करते हो ना तो उसमें वो और क्वेश्चंस की भी एक नोटबुक बना लो या तो अपनी या फिर मेन नोटबुक में ही वहाँ पर डाल देना क्वेश्चंस डेट और क्वेश्चन नंबर बस डाल डाल के लिख देना। कहने का मतलब मैप चलता रहे। आप उसके अंदर क्वेश्चन मत लिखो, पर क्वेश्चन नंबर डालो। आप उसके अंदर डेट लिखो, आप उसके अंदर लिखो कि कंसेप्ट एप्लीकेशन एक्सरसाइजेज हैं, कि सिंगल करेक्ट हैं, कि क्या है, कि आर्काइव हैं, वो लिखो। तो उससे आपका मैप तैयार रहेगा, पता चलेगा कि हाँ मैं यहाँ से यहाँ तक बढ़ रहा हूँ, ऐसे। और जहाँ पर गड़बड़ लगे, जो क्वेश्चन ऐसा लगे कि ये आपको सिखा के गया है, ये क्वेश्चन भाई यार ये याद कैसे रखेंगे यार, ये बात हमें वहाँ एग्जाम में कैसे सूझेगी। जहाँ ये चीज़ लगे वहाँ पे समझ जाना कि ये चीज़ आपको सर्कल कर लेनी है, वो क्वेश्चन सर्कल कर लेना है। और जब लौट के आओ रिवीजन करने तो सिर्फ उन सर्कल्ड क्वेश्चन को देखना। देखो यार, आपने थ्योरी पढ़ी, आपसे कुछ क्वेश्चन इजीली बन गए, पर कुछ क्वेश्चन में दिक्कत आई, उनको आपने सर्कल कर लिया। अब वापस आ जाओ, अब आप पीछे, अब कुछ टाइम बाद आपने क्या किया, थ्योरी रिवाइज की, तो अब देखते हो जो क्वेश्चन पहले हो गए थे ना वो सारे के सारे फिर से हो जाएंगे, पर जिनमें पहले दिक्कत आई थी उनमें हाई लाइकलीहुड है कि फिर से दिक्कत आएगी। अगर उन्हीं को आप सिर्फ करते हो ना तो ना केवल आपका टाइम बचता है, बल्कि आप जो करने वाली चीज़ है वो कर रहे हो, बाकी फालतू चीज़ों से डिस्ट्रैक्ट नहीं हो रहे। और फिर इस तरह से एफिशिएंट के बाद एफिशिएंट मेथड्स जो मैंने अपनी JEE preparation में लगाए, जिन्होंने मुझे, अब आप सोचो इसको नोट्स बचा, नोट्स बनाने की टेक्निक ऐसी यूज़ करने लग जाएं तो भाई याद भी कितना अच्छा रहे और लेक्चर भी कितने अच्छे से सुन ले और टाइम भी कितना बच जाए, सैकड़ों घंटे बच जाए और अंत में रिजल्ट भी अच्छा आ जाए। विपक्ष कहता है कि यार निशांत झूठ बोल रहा है, उसकी ऑल इंडिया रैंक 247 आई है और वो चार महीने में नहीं आई। और अपने भाई जो haters will say it Photoshop वाला चक्कर है, पर अपने जो भाई हैं, जो अपने भाई बहन हैं, जो हमारी सच्चाई को समझते हैं, वो भाई कहते हैं हाँ बिल्कुल सही कि ये अप्रोच जो है it can really save. ऐसी अप्रोच करूँगा तो जो काम मैं छः महीने में करता रहा वो मुझे दो हफ्ते में होता हुआ दिखेगा। और फिर वो बोलते हैं वाह जिंदल जी वाह वाह।
वाह मोदी जी वाह वाह।
तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें इस तरह की एफिशिएंट टेक्निक्स को सीखने के लिए। ये एजुकेशन मैं बता रहा हूँ, आप हमसे जुड़े। एजुकेशन में हम क्रांति लाने वाले हैं और ये वो वाली क्रांति नहीं होगी जो कि तथाकथित क्रांतियाँ होती हैं। वक्त बताएगा, पर जुड़ के रहें, हम सब लोग बहुत आगे जाएंगे, देश बहुत तरक्की करेगा। बाकी सारी स्कीम मैं बता नहीं सकता अभी आपको, तो बहुत बहुत धन्यवाद। इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखें।